स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा छः में विषय अंग्रेजी का एट ग्रेड अभ्यास पुस्तिका का हल, जिसमें हम पढ़ेंगे लेसन फर्स्ट और उसके साथ में असेसमेंट फर्स्ट भी देखेंगे उसका। इसके अलावा हमने विभिन्न विषयों के आपके एट ग्रेड की अभ्यास पुस्तिकाओं के सॉल्यूशन डाल दिए हैं, अगर आप नहीं देखे हैं तो चैनल पर जाकर जरूर देखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं प्रश्न नंबर एक से। आपका पहला चैप्टर है The Tree. What is the lesson about? ये चैप्टर किसके बारे में है? और ट्री के बारे में है, और ट्री उत्तर हो जाएगा। Who play near the tree? All the village children. अगला है Write the opposite of small. Small का अपोजिट क्या हो जाएगा? बिग। अब शॉर्ट टर्म प्रश्न है, प्रश्न नंबर चार है, वो when do the passers by sit under the tree? In the afternoon passers by sit under the tree. अगला है, हमें कंपेरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनानी है डीप और टॉल की। डीप का हो जाएगा comparative deeper, superlative deepest, tall का टॉलर टॉलेस्ट। इसी प्रकार से आपको लिखना है। अगला है, हमें प्लूरल बनाना है चाइल्ड और ब्रांच का। चाइल्ड का चिल्ड्रन, ब्रांच का ब्रांचेस। अब लॉन्ग टर्म प्रश्न है, पाँच से छह वाक्यों में लिखने हैं। पहला है रीअरेंज द वर्ड्स. इनसे हमें एक शब्द बनाना है तो क्या बनेगा? Banyan, B A N Y A N. इससे क्या बनेगा? विलेज, गांव, V I double L A G E. इससे क्या बनेगा? Seed, S double E D. इससे बनेगा world, W O R L D. इससे बनेगा plant, P L A N T. इससे बनेगा swing, S W I N G. इससे बनेगा shade, S H A D E. इससे बनेगा afternoon, A F T E R N W N. इससे बनेगा animal, A N I M A L. इससे बनेगा care, C A R E. तो बच्चों आगे देखिए, असेसमेंट आ गया है हमारा इस चैप्टर का, और ट्री का असेसमेंट है ये, असेसमेंट नंबर फर्स्ट। तो चलिए इसको भी सॉल्व करते हैं। पहला प्रश्न देखिए, What is the past tense of grow? Grow का पास्ट टेंस क्या होता है? ग्रू होता है। अगला है, Write the name of the four birds who live in the tree. पेड़ पर रहते हैं उन चार पक्षियों के नाम, पैरट, पिकॉक, आउल और क्रो। अब हमें पाँच से छः सेंटेंस के अंदर पांच सेंटेंस बनाने हैं बनियन ट्री के ऊपर। A banyan tree, also spelled banyan, is a fig that begins its life as an epiphyte, a plant that grow on the another plant when its seed germinates in the in a crack or crevice of the host tree or edifice. इस तरह से आपको लिखना है। तो ये था हमारा लेसन वन और उसका असेसमेंट पूरा सॉल्यूशन। इसी प्रकार अन्य भी और इस English के भी, अंग्रेजी के भी हम करते रहेंगे। जुड़ रहिए चैनल से, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।